हेलो दोस्तों, MPPSC मुख्य परीक्षा 2019 और 2020 के लिए यहाँ हमारी थ्री मार्कर सीरीज है, जो कि यहाँ पर हम देखेंगे संविधान के थ्री मार्कर, यानी थ्री मार्कर क्वेश्चन को हमें कैसे सटीक पॉइंट लिखना है, तीन पॉइंट लिखना है हमें, और किस प्रकार से हम यहाँ पर फ्रेमिंग कर सकते हैं, तो वो सभी हम यहाँ पर देखेंगे। तो यहाँ पर मैंने 10 क्वेश्चन लिए हैं और इससे पहले वाले वीडियो में 10 क्वेश्चन, यानी हमारे अभी टोटल 20 क्वेश्चन यहाँ पर हो चुके हैं। तो इसी प्रकार हमारी ये सीरीज चलती रहेगी, जितने भी जब तक हमारे संविधान के पूरे थ्री मार्कर कंप्लीट नहीं हो जाते जब तक यहाँ सीरीज चलती रहेगी। इसके बाद में भी हम सिक्स मार्कर और फिफ्टीन मार्कर की भी सीरीज चलाएंगे और बाकी सब्जेक्ट की सीरीज भी मैंने स्टार्ट कर दी है, तो वो भी आप देख सकते हैं। तो दोस्तों हम यहाँ पर देखेंगे ये टोटल जितने भी क्वेश्चन है हमारे दस क्वेश्चन यहाँ पर, तो ये देखिए मैंने लिए हैं यहाँ पर क्वेश्चन। संवैधानिक राज्य, संविधान की नकारात्मक विशेषता, संविधान इतना व्यापक क्यों है, संविधान की संघीय विशेषताएं और संविधान की एकात्मक विशेषताएं और संविधान सभा की आलोचना, प्रारूप समिति, सर बी एन राव और डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद और लास्ट में हमारा है डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा। तो इन थ्री मार्कर को हम किस प्रकार से लिख सकते हैं तो वो हम यहाँ पर देखेंगे। तो आइए दोस्तों देखते हैं। जैसे हमारा पहला थ्री मार्कर यदि हमें दिया है तो यहाँ पर अगर दिया जाता है संवैधानिक राज्य, तो इसे हम किस प्रकार से लिख सकते हैं कि यहाँ एक लोकतांत्रिक राजनीतिक व्यवस्था का पर्यायवाची है। ठीक है, तो इस प्रकार से हमारा ये इंट्रो हो गया और इस प्रकार से आप इसे फ्रेम कर सकते हो। तो बीच में आप संवैधानिक राज्य लिख सकते हो और इस प्रकार से आप लिख सकते हो शक्ति का विभाजन, मौलिक अधिकार सुनिश्चित, मूल कर्तव्य सुनिश्चित, और उसके बाद में आप यहाँ पर लिख सकते हो संविधान द्वारा सीमित शासन और विधि का शासन। तो इस प्रकार से आप संवैधानिक राज्य को यहाँ पर दर्शा सकते हैं। तो इस प्रकार से आप इस आंसर को फ्रेम कर सकते हैं। दोस्तों देखते हैं नेक्स्ट। देख लिए अगला हमारा ये क्वेश्चन है, तो यहाँ पर है संविधान की नकारात्मक विशेषताएं। तो हमें सिंपली सा यहाँ पर नकारात्मक विशेषताएं बता देना है और यहाँ पर हम चाहे तो किसी भी प्रकार से फ्रेम कर सकते हैं, है ना। तो बीच में सर्कल बनाकर भी आप आ, मतलब दर्शा सकते हो, ऐसा सर्कल बनाकर भी इस टाइप से भी दर्शा सकते हो और इस प्रकार से भी आप लिख सकते हैं कि संविधान की नकारात्मक विशेषताएं। तो क्या लिखोगे आप नकारात्मक विशेषताएं में कि यहाँ अत्यधिक लंबा एवं विस्तृत संविधान है और अस्पष्ट एवं जटिल भाषा से युक्त है और संविधान उधार का थैला है और केंद्र राज्य से अधिक शक्तिशाली है। तो ये संविधान की नकारात्मक विशेषताएं हो जाती है। तो बस यहाँ पर हमें तीन से चार पॉइंट लिख देना है, हमारा आंसर यहाँ पर कंप्लीट हो जाता है। अब उस प्रकार अभी हमारा जैसे एक क्वेश्चन था कि संविधान इतना व्यापक क्यों है, तो आप इस प्रकार से यहाँ पर लिख सकते हो संविधान व्यापक क्यों है, और इस प्रकार से यहाँ पर दर्शा सकते हो कि केंद्र व राज्य का एकल संविधान है ना, केंद्र व राज्य दोनों का एक ही संविधान है, और विविधता यहाँ पर भारत में क्या है, विविधता विविधता पाई जाती है। उसके बाद भारत का विस्तार और मूल सिद्धांतों का वर्णन और शक्ति का पृथक्करण, ऐतिहासिक सफरनामा, है ना। तो देखिए कितने एक्ट पारित हुए थे जिसके बाद में यहाँ पर संविधान बना है। ठीक है, तो इस प्रकार से आप यहाँ पर संविधान की व्यापकता वाला क्वेश्चन लिख सकते हैं। अब उसके बाद हम देखते हैं यहाँ पर, जैसे कि ये क्वेश्चन था कि संघीय विशेषता, तो संघीय विशेषता को हम किस प्रकार से लिख सकते हैं, तो ये लिखित संविधान है ना, तो लिखित संविधान है और उसके बाद संविधान की कठोरता और शक्तियों का स्पष्ट विभाजन है यहाँ पर, है ना, और फिर क्या हो गया हमारा स्वतंत्र न्यायपालिका, ठीक है। तो ये इसकी संघीय संघीय विशेषता को प्रदर्शित करता है। इसी प्रकार हम यहाँ पर देखेंगे एकात्मक विशेषता, तो संविधान की एकात्मक विशेषता के बारे में आता है तो आप इस प्रकार से लिख सकते हैं। तो ये एकल नागरिकता, संविधान का लचीलापन, अखिल भारतीय सेवाएं और आपातकालीन प्रावधान। तो इस प्रकार से आप यहाँ पर लिख सकते हो एकात्मक विशेषताएं को। तो इसमें आप तीन से चार पॉइंट आपको यहाँ पर लिखना पड़ता है। देखेंगे कि संविधान की आलोचना क्यों की जाती है, ठीक है। तो संविधान की आलोचना आप ऐसे यहाँ पर सर्कल में यहाँ बीच में लिख सकते हो। उसके बाद में संप्रभुता का अभाव, प्रतिनिधि निकाय नहीं थी, ठीक है, और यहाँ पर कांग्रेस का प्रभुत्व था, उसके बाद वकील व राजनीतिज्ञों का प्रभुत्व था और समय की बर्बादी, ठीक है, यानी संविधान बनाने में इतना टाइम लगा। तो इसी प्रकार कुछ जो आलोचक हैं उन्होंने बताया कि इसमें समय की बर्बादी है, यानी इतना टाइम इसमें नहीं लगता। तो इस प्रकार से आप बिल्कुल सटीक पॉइंट यहाँ पर लिख सकते हो। तो दोस्तों देखते हैं फिर नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए जैसे प्रारूप समिति के बारे में आता है तो आप किस प्रकार से यहाँ पर लिखोगे, तो प्रारूप समिति के बारे में यदि आता है तो सबसे पहले आप बता दोगे गठन, तो गठन कब हुआ 29 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को, ठीक है, तो ये आप बता दोगे। उसके बाद में उद्देश्य, देखिए कोई भी समिति या कोई भी आता है तो वो सबसे पहले क्या है, उसका गठन कब हुआ, फिर उसका उद्देश्य क्या है, वो कार्य वगैरह हमें सब लास्ट में जोड़ना रहता है। उसके बाद में यहाँ सदस्य लिखेंगे तो कुल सदस्य तो यहाँ अध्यक्ष सहित कितने थे, सात थे टोटल, ठीक है। अब इनके अध्यक्ष का नाम लिखेंगे डॉक्टर बी आर अंबेडकर. अब चाहे तो आप यहाँ पर कार्य भी ऐड कर सकते हैं, तो भारतीय संदर्भों के अनुकूल संविधान की रचना की है, ठीक है, यानी भारतीय संदर्भों के अनुकूल संविधान की रचना इन्होंने की है, यानी जो प्रारूप तैयार किया था, तो ये प्रारूप समिति का उसमें महत्वपूर्ण योगदान है संविधान बनाने में। अब यहाँ पर देखिए जैसे कि इसके बारे में आता है बी एन राव, ठीक है, तो बी एन राव के बारे में आता है तो सबसे पहले तो एक इंट्रो वाली लाइन हम लिख देंगे कि संविधान सभा के संवैधानिक सलाहकार, ठीक है, तो यानी ये उनका इंट्रो हो गया, यानी उनकी पहचान हो गई कि वो कौन थे। उसके बाद में उनके जो कार्य थे वो लिख सकते हैं हम यहाँ पर, तो संविधान निर्माण में महत्वपूर्ण योगदान, उसके बाद साठ देशों के संविधान का अध्ययन किया है और उसके बाद संविधान का प्रारूप तैयार किया है, ठीक है, तो ये आप लिख सकते हो। तो ये इनके महत्वपूर्ण कुछ कार्य है या योगदान है, तो आप इस प्रकार से यहाँ पर लिख सकते हो।
अब उसके बाद में हम यहाँ पर देखेंगे राजेंद्र प्रसाद, ठीक है। तो राजेंद्र प्रसाद के बारे में थ्री मार्कर आता है, तो उसमें हम लिखेंगे सबसे पहले तो इनका इंट्रो कि ये कौन है, तो संविधान सभा के अध्यक्ष और स्थायी अध्यक्ष थे, है ना। उसके बाद योगदान, तो संविधान निर्माण और स्वतंत्रता आंदोलन में भी इन्होंने योगदान दिया है। और विशेष करके आप यहाँ पर ये पॉइंट लिख सकते हो कि भारत के प्रथम राष्ट्रपति थे, चाहे तो ये पॉइंट आप स्टार्टिंग में भी लिख सकते हो। और विशेष में आप जैसे कि डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद की यदि कोई पुस्तक या बुक है तो उनका नाम भी आप यहाँ पर लिख सकते हो। उसके बाद में हम देखेंगे लास्ट वाला यहाँ पर थ्री मार्कर डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा। तो इसमें सबसे पहले उनको बताना है, हमें इंट्रो बताना है कि वो कौन है, ठीक है। तो संविधान सभा के अध्यक्ष कौन थे, अस्थायी अध्यक्ष। अब इनका योगदान क्या है, संविधान निर्माण में इन्होंने भी योगदान दिया है। विशेष करके आप यहाँ पर दो पॉइंट ऐड कर सकते हो, संविधान सभा के सबसे बुजुर्ग व्यक्ति थे और बिहार प्रांत से सदस्य चुने गए थे। बस इतना, इतना थ्री मार्कर में यहाँ पर सफिशियंट है, इतना आप लिखोगे तो आपको तीन में तीन नंबर मिलेंगे। यानी हमें थ्री मार्कर में क्या ध्यान रखना है, हमें थ्री मार्कर में ये ध्यान रखना है कि सबसे पहले कौन सा पॉइंट आएगा, बाद में कौन सा आएगा, ठीक है। तो सबसे पहले हमें उनका उसका इंट्रो देना है, यानी एक लाइन में इंट्रो देने की कोशिश करें कि वो कौन थे, उसके बाद में उनका उद्देश्य या फिर उनका कोई योगदान, ठीक है, फिर ये वो लिख सकते हो। उसके बाद में उन्होंने क्या कार्य किए हैं वो लिख सकते हैं। उसके बाद में उसकी विशेषता या कुछ कुछ एक्स्ट्रा पॉइंट अगर है तो आप विशेष करके आप यहाँ पर लिख सकते हो। तो दोस्तों इसी प्रकार हमारी संविधान की सीरीज चलती रहेगी थ्री मार्कर। आप चाहे तो हमारे टेलीग्राम ग्रुप से भी जुड़ सकते हैं, वहाँ पर डेली answer writing हो रही है तो आप वहाँ पर answer writing भी कर सकते हैं। और उसके बाद में आप चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमने सारे लिंक देकर रखे हैं, तो आप चाहे तो व्हाट्सअप पे भी जुड़ सकते हैं, फेसबुक पे भी जुड़ सकते हैं। आप जहाँ जुड़ना चाहें उस लिंक पे क्लिक कर कीजिएगा तो आप वहाँ पर ऐड हो जाओगे। तो दोस्तों मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, संविधान की हम सीरीज इसी प्रकार चलाते रहेंगे।